नमस्कार, आप सबका मेरे channel Bindas cooking with Ritu में बहुत बहुत स्वागत है। कभी कभी हमारे पास घर में चावल बनाए हुए बच जाते हैं वाइट राइस, और हमें समझ में नहीं आता कि उनका क्या करें। तो आज आप बनाइए वाइट राइस से फटाफट से बनने वाला chinese और इंडियन मसालों को मिला के बना हुआ स्वीट कॉर्न पुलाव। सबसे पहले जो बचे हुए चावल हैं उनको फ्रिज से निकाल कर रख दें। एक फ्राइंग पैन के अंदर दो से तीन टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल लेंगे, आप चाहें तो बटर ले सकते हैं। इसके अंदर दो चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक, दो चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और चार पांच हरी मिर्च हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। अच्छी तरह से इसको दो तीन मिनट तक फ्राई करेंगे, जब तक इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लग जाए और इसका कलर हल्का सा गोल्डन होने लग जाए, तो उस समय तक हमें इसे लगातार फ्राई करना है। उसके बाद जो हमने प्याज काट कर रखा है वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। साथ में हम इसके अंदर स्वीट कॉर्न जो है उसको बॉईल करके रख लेंगे, क्योंकि इसी का हमने इसमें तड़का लगाना है। इससे देखने में आपको कोई भी नहीं कह सकता कि ये आपने जो राइस हैं वो बिल्कुल फ्रेश नहीं बनाए हैं और इनका फ्लेवर इतना ज़्यादा अच्छा आएगा, क्योंकि हम इसमें कुछ italian और कुछ chinese दोनों तरह के मसालों का इस्तेमाल भी करेंगे। अब हम इसके अंदर दो मीडियम साइज़ के प्याज, चाहे आप बारीक कट कर डालें या मोटा मोटा, जैसे मर्जी आप चाहें वैसे डाल सकते हैं। जब प्याज भुन जाएगा तब हम इसके अंदर एक बारीक काटी हुई शिमला मिर्च और एक कप के लगभग स्वीट कॉर्न जो हमने बॉईल करके रखे हैं वो ऐड कर देंगे। अब सारी चीज़ों को हम फुल फ्लेम पर लगातार फ्राई करते रहेंगे। एक टीस्पून हम इसके अंदर नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट और चावलों के अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक टेबलस्पून हम इसके अंदर degi lal mirch powder, half teaspoon red chilli powder डाल देंगे और एक टीस्पून मैंने इसके अंदर mixed herbs डाल दिए हैं। सारी चीज़ों को अच्छी तरह फ्राई करने के बाद अब हम इसके अंदर जो हमारे चावल हैं उनको ऐड करेंगे। इससे पहले हम इसके अंदर थोड़ा सा दो चम्मच के लगभग tomato ketchup मिला देंगे और साथ में दो टेबलस्पून मैंने इसके अंदर वाइट सिरका भी ऐड कर दिया है। इससे राइस का फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब हम जो हमारे पास रात के बचे हुए चावल हैं वो ऐड कर देंगे बहुत अच्छी तरह से और फाइनली कुक्ड जो राइस है बस हमें इन्हें दो मिनट तक फ्राई करना है। हमारे पाँच मिनट का टाइम भी नहीं लगेगा और बहुत ही बढ़िया स्वीट कॉर्न फ्राइड राइस तैयार हो जाएंगे। इस तरह से सारे मसालों को हम अच्छी तरह मिला लेंगे। इस समय अगर आपको मसाला कम लगे तो आप इसके अंदर एक टेबलस्पून के लगभग schezwan sauce भी ऐड कर सकते हैं। मैंने होममेड schezwan sauce ऐड की है, इससे चावलों का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा चटपटा और तीखा हो गया और बच्चों को बहुत ज़्यादा ये राइस अच्छे लगने वाले हैं। आप जैसे ही उन्हें सर्व करेंगे फटाफट से पाँच मिनट में फिनिश हो जाएंगे। बाद में आप उन्हें बता सकते हैं कि ये आपने किस तरह तैयार किए हैं, तो वो भी हैरान रह जाएंगे। साथ में हम डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। बस हमारे राइस तैयार हैं। अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल के साथ दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
इस तरह से हम बचे हुए खाने से भी बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ बनाकर बच्चों को खिला सकते हैं और बचे हुए सामान को फेंकने के बजाय हम उसका एक बहुत अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए कितने अच्छे स्वीट कॉर्न पुलाव बनकर तैयार हुए हैं, एकदम गरम-गरम है और इन्हें गरम-गरम सर्व करने पर इनका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप चाहें तो ऊपर से थोड़ा सा बटर डाल सकते हैं या चीज़ भी ग्रेट कर सकते हैं, पर मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि मैंने इसके अंदर काफ़ी तीखा मसाला डाला है। आप सबका मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ हो। प्लीज़ अब तो एक लाइक और शेयर बनता है, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड शेयर।